बिस्मिल्ल्य रह्मान रहीम आज का जो मारा टॉपिक है यह एक्जेंपल नंबर थी है और सिंपल इंडेक्स नंबर और इसके अंदर हम चेंडाइस ही निकार रहे हैं जब आपको प्राइस रेलेटिव्स दिये गए हो और बेस मेंशन हो अचा देखें यह जो तीसरी एक्ज यह हम खाली डिटा जब लिखता है तो उसमें फर्क क्या होता है जैसाल के आपके जो लिंक रिलेटिव्स वही आपके चेंडाइस बन जाते हैं और वही आपका प्राइस लेटिव और चेंडाइस सेम होगा जब वो mention नहीं करता base और price relative देदे वो अगली next example में इंशनल्लाव आपको बताएंगे अर्तिसरी के वाँ उसी तरह compute होना है compute chain and eyes from the following price relatives taking 2000 as base year आप उसने बता दिया कि 2000 को ऐसा base ले ले तो यह years है यह prices है simple index number है क्योंकि prices का एक ही यह इस तरह row दी हुई है तो आई हम इसको शुरू कर लेते हैं यह नीचे इसका solution है हमने years लिख लिए price relatives यहां पर लिख दिए 81, 77 और 87 यह यहां पर लिख दिए link relatives आपको उसने दे रखे हैं तो हम कैसे निकालते हैं क्योंकि base given है तो इसका मतलब है यही इसी value पर हो जाएगा 100 से multiply तो यह 100 आ गया फिर उसके बाद यह 77 प्रीविएस वैल्यू पर डिवाइड करेंगी 81 पर 100 से multiply तो यह value आ गई उसके बाद 87 प्रीविए 77 इस पर डिवाइड करके 100 से multiply तो आपके पास यह value आ गई लिंक relative से निकल आए अब पहले साल का link relative और चेंडाइस सेम होता है तो वही लिखती है यहां पे 100 यहां shift कर दिया और उसके बाद यहां पे current का link relative यह है previous का चेंडाइस यह है दोनों को multiply करके 100 पर डिवाइड किया तो यह value आ गई और current का link relative यह है उसको यहां लिख दिया और previous का chain and ice आपके पास जो है वो यह है इसके साथ multiply कर दिया यह और इसको 100 पर डिवाइड किया तो यह value आगी तो means कि इसके अंदर आपने देखा कि इससे कोई फरक नहीं पड़ता means कि price relative दे और साथ वो base mentioned कर दे तो कोई difference नहीं बिल्कुल ऐसे जिस example one example three same हो जाएगा ठीक है लेकि इसको dislike जरूर करें और वीडियो देखने का शुक्रिया